नमस्कार मैं हूँ संगीता राय पुर्वांचल एक्स्प्रेस नियूस के इस वेपोर्टल में आपका स्वागत है आए देखते हैं हमारे समवादाता राम सकल यादो की यह विशेश रिपोर्ट टीम इंडिया के लिए दस्तक दे रहे स्टार फिकेटर सर्फरास खान के भाई मुसीर खान सड़क हास्ते में घैल हो गये हैं मुसीर खान के गरदन में ज़्यादा चोट लगी है मुसीर अपनी पीता नौसाथ खान के साथ शुकरवाल के दिन आजमगर से लखनोज जा रहे थे जिस दरन हास्ता हुआ अभी तक दुरगटना का कारण पूरीता से स्पस नहीं है लेकिन सुत्रो का कहना है कि कार सड़क पर चार पास बर पल्टी जिसके चलते मुसीर को गंभीर चोटे आएं एक से पांच अप्टूबर के बीश लखनो के एकाना स्टेडिय में इरानी कप का मुकाबला मुंबई और रेस टॉप इंजिया के बीश खेला जाना है इस मैश में पहले मुसीर का एक्सिडेंट मुंबई के लिए बड़ा जटका है इतना ही नहीं रिपोर्ट ने बताया गया कि मुसीरी 11 अप्टूबर से सुरू होने वाले रजी ट्रॉफी की सुरुवाती मुकाबले भी मिस कर सकते हैं सर्फरास खान का परिवार मुलता उत्तर प्रदेश की आजमगर से तालोक रखता है यहां कि सगडी तहसिल से उनका गाउं वासुपार है मुसीर खान ने दलीब ट्रॉफी 24 में बल्ले से गदर काटा था इसके डेवियू मैश में मुसीर ने इंडिया भी की ओर से इंडिया एके खिलाफ मुकाबले में 181 रनों की पारी खेली थी इस दुरान उन्होंने 373 गेदो का सामना किया और 164 के के अलामा 5 शक्के लगाए थी दलीब ट्र के डेवियू पर किसी टीन एजर खिलाडी का यह तीसा सबसे बड़ा स्कोर रहा मुसीर के बड़े भाई सर्फरास खान इंडिया टेस्ट टीम में हैं और इस समय वक कानपूर में भारत बंगलादेश के साथ हो रहे टेस्ट मैश में उन्हें खेलने का आउसर तो नहीं मिल लेकिन वक टीम का हिस्सा है एक्सिजेंट की खबर लगते हैं मुसीर खान के आजम गड़ के सगड़ी तैसल छेतर के वासु पर गाउम पर इस्तित उनकी आवास वा सुपचिंद्गों का ताथा लगा हुआ है थाड़ा खास्ते से संबन में क्रिकेटर मुहसिन खान के माम क्या नम है आपका शकील हमाज अच्छे मुसी खान क्या प्राइब करते हैं मामू अच्छे कब पता चला की एक्सिजेंट खुआ को कहां जा रहे थे लगना उराष्टे में उक्सिजेंट है कब आपको सुच्छ न मिले हैं हुआ है होने के बाद में पता चला पोन आया कि कौन को उनके साथ उन्हें थे वो थे द्राइवर था बस बस आपने काम से जा रहे थे रास्ते में एक्सिलन हो गया उनका मुशीर बिलकुल ठीक है मुशीर को हलकी सी गर्दन में मोच आई है और मेदानता हस्पिटल के जो डाक्टर है उन्होंने बताया है उनका भी अभी बयान आ गया है कि एकदम ठीक है और जो कुछ दिखाया जा रहा है कैसे हो गया वैसे हो गया इसा कुछ नहीं है एकदम ब ग्राउन में आ जाएगा धन्यवाद अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए